नमस्कार दूस्तों मैं पाविस्ट मुल्या स्वागत करता हुआ आपके यूट्यूब चैनल पर आज हम डिसकस करने वाले हैं अगर आपका अकाउंट बैंक बरोडा में है आपको नया ATM कार्ट रिसीव हुआ है तो उसका पिन कैसे सेट करें और अगर आप अल्रीड एटिम क लिए गूय है उप्लीज घ्शन फ पर आपको विजिट करना है जैसे आप मशिन में एंटर होते हूँ आपको इस तैब का इन्टरीज करते हो जैसे को आपके सामने पर इंटर्टी एंटरथोस्ती है को चैनले करता हूआ प्लीज से सिलेक्ट और ज़िसोए 2017 की न ऊप्स य set regenerate pin हमें set regenerate pin वाला option है उसके उपर क्लिक करना है जैसे आप उसके उपर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया page open हो जाएगा यहाँ पे लिखा है enter your 40 digit account number यहाँ पे आपका 14 अक्सर का जो bank of broda का account number है वह यहाँ पर पूरे का पूरा लिख देना है यहाँ पर में आप आप अकाउंट number एंटर कर देता हूँ जैसे आप account number एंटर करोगे उसके सामने जो correct वाला option है उसके उपर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करोगे फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पेज ओपन होता है रे एंटर योर 14 डिजिट अकाउंट number मतलब फिर से आपको यहाँ पर आपका 14 डिजिट का जो account number है यहाँ पर फिर से डालना है यहाँ पर मैं फिर से डाल देता हूँ account number डालने के बाद एक correct वाला option है वहाँ पे आपको फिर से क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करते हो फिर से एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा यहाँ पे लिखा है एंटर योर 10 डिजिट data बढ़न यहाँ पर मोबल नं Gmail जो आपका bank में रजिस्टर है ऑव मोबल नंबर आपको डालना पड़ेगा अगर आपका mobile नंबर नहीं है तो पहले आपको रघिस्टर करवाना पड़ेगा उसके बाद ही यहाँ आप कर सकते हो तो आप में घन かरश पिर उसके सामने जो correct वाला option है उसके उपर में क्लिक करता हूँ जैसे हम क्लिक करते हैं तो तुरंत एक फिर से नया interface open हो जाता है इसमें लिखा है please enter one time password मतलब आपके mobile में एक OTP आया होगा आप आपके सामने एक नया page open हो जाता है उसमें लिखा है please enter your pin number मतलब आपको जो भी नया pin बनाना है वह आपको यहां पर एंटर करना है यहां पर ध्यान रखने वाली बात है कि आपको यह पिन किसी के साथ शेयर नहीं करना है क्योंकि आज कल आप देख रहे हैं बहुत सारे fraud हो रहे हरो जो newspaper माता है कोई किसी का किसी का पैसा उठ जाता है आपका ATM कार्ड का जो भी नंबर है यहां पीछे आपका ATM कार्ड का नंबर दीजिए तो आपको कुछ भी डिटेल शेयर नहीं करना है ध्यान रखने वाली बात है यह पिन भी आपको किसी को शेयर नहीं करना है तो यहां पर मैं पिन डाल देता हूं जैसे आप पिन डालोगे फिर से एक नए आप्शन ओपन हो जाता है प्ल कर सकते हो आपका जो फ्र कर सकते हो आपको जो प्रोसर करना था अब bacon बनाने आज का फ्रोसर्पोल लगा फिरम एक नहीं वीडियो को थे